तो दोस्तों आज 27 सितंबर 2023 बात करेंगे इस Video पे कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर के बारे में। कल जैसे ही बाजार ओपन होगा शार्प नौ बज के पंद्रह मिनट पे आपका कड़ी नज़र होना चाहिए ये सारे इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर के ऊपर, क्योंकि आज दोस्तों बाजार क्लोज हो जाने के बाद कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स आया ये सारे शेयर के बारे में। अब चलिए ज़्यादा बातें ना करके मैं आपको एक एक करके कंपनी का नाम और उसके पीछे का वजह क्या है, मतलब जो सारे अपडेट्स आया वो सारे अपडेट्स आपके साथ में शेयर करता हूँ। तो सबसे पहले कंपनी का नाम है डिक्सन टेक्नोलॉजी इंडिया लिमिटेड, जो कि लास्ट दो तीन दिन से ही शेयर में काफ़ी अच्छा तेज़ी देखने को मिला और इस बात का अलर्ट भी मैं आपको सैटरडे के दिन भी बोला था, इवन संडे के दिन भी अपडेट दिया था। तो आज तो फिलहाल शेयर क्लोजिंग दिया अपने 52 वीक्स हाई टच करने के साथ साथ पाँच हज़ार दो सौ बिरासी रुपये पे ऑलमोस्ट साढ़े तीन परसेंट से ज़्यादा तेज़ी के साथ। अब देखिए न्यूज़ में डायरेक्टली जाने से पहले, क्योंकि अक्सर हमने देखा लोग मुझे पूछते हैं कि सर ये हो सकता है कि ड्यूरिंग मार्केट में आ गया, आपको मालूम नहीं है, तो मैं आपको दिखाता हूँ बीएसई के ऑफिशियल वेबसाइट में कि कब एक्सचेंज को फाइल किया। ये देखिए सत्ताईस तारीख आज का लेटेस्ट अपडेट है। अब मैं यहाँ पे क्लिक किया तो आपको टाइम दिख जाएगा, जो न्यूज़ का अपडेट आया ये देखिए सत्ताईस तारीख चार बज के तेईस मिनट का एकदम लेटेस्ट अपडेट, मतलब उस समय बाजार क्लोज हो गया था। न्यूज़ दोस्तों कुछ ऐसा है कि Dixon subsidiary partner with Xiaomi for smartphone manufacturing, ये कब का अपडेट है देखिए वहाँ पे चार बज के तेईस मिनट पे अपडेट हुआ था और यहाँ पे पब्लिश हुआ न्यूज़ चार बज के सत्तावन मिनट पे मनी कंट्रोल के ऑफिशियल वेबसाइट में। जी हाँ दोस्तों, जो मतलब न्यूज़ के वेट कर रहा था, मतलब जो हम लोग, अ, इन्वेस्टर्स हैं डिक्सन टेक्नोलॉजी का, जो न्यूज़ के, अ, ऊपर यहाँ पे हम सब वेट कर रहा था, वो न्यूज़ फाइनली दोस्तों आ चुका है। Xiaomi के साथ फाइनली दोस्तों यहाँ पे एक पार्टनरशिप हो चुका है, जो कि पहले, अ, लगभग एक डेढ़ महीने पहले ही हमने देखा था। इस बारे में थोड़ा चर्चा चल रहा था कि थोड़ा प्लान चल रहा है ऐसा कुछ भी। तो देखिए Dixon Technology India Limited has inform the stock exchange on 27 September that it is old wholly owned subsidiary, जो इसकी सब्सिडरी कंपनी है उसके थ्रू दोस्तों यहाँ पे पार्टनरशिप हुआ जिसका नाम है Paget Electronic Private Limited has entered into agreement with Xiaomi Technology India Private Limited for the manufacturing of smartphone. Clear cut mention किया दोस्तों किस वजह से मैन्युफैक्चरिंग ऑफ स्मार्टफोन। और Xiaomi दोस्तों बहुत अच्छा मार्केट कैप्चर करके रखा है इंडिया के अंदर, हो सकता है टॉप पोजीशन पे नहीं है बट पहले जो पांच मोबाइल फ़ोन की कंपनीज है उसमें दोस्तों आपको Xiaomi का नाम आराम से दिख जाएगा। तो आप समझ सकते हैं इतने बड़े जो पार्टनरशिप हुआ है या एग्रीमेंट साइन हुआ, इसका अपडेट मतलब इसका इंपैक्ट हमें कल तो डेफिनेटली मार्केट में काफ़ी अच्छा तेज़ी के साथ देखने का चांस है। अब देखिए इस Video में मैं सिर्फ और सिर्फ आपको न्यूज़ शेयर कर रहा हूँ, कोई भी शेयर बाई सेल करने का रिकमेंड नहीं दूंगा। बट हाँ, इसके पहले इसके बारे में बहुत बार रिकमेंड भी किया था। तो जो लोग, अ, लोअर लेवल पे हमने देखा बाई किया था, खास तौर से क्वार्टर थ्री रिजल्ट आउट होने के बाद शेयर में क्रैश हुआ था, शेयर ऑलमोस्ट छब्बीस सौ सत्ताईस में पहुंच गया था। यहाँ पे आप देख सकते हो शेयर छब्बीस सौ सत्ताईस में पहुंच गया, तो उस लेवल पे जो लोग बाई किया था I think आज की डेट में तो आई, अ, प्रॉफिट यहाँ पे दुगना हो चुका है आराम से। और इवन कुछ टाइम पहले भी जब हमने देखा शेयर एकदम से साढ़े चार हज़ार का लेवल टच करने के बाद ऑलमोस्ट चार हज़ार दो सौ के अराउंड पहुंच गया था, वहाँ पे भी अगर आपने बाई किया था आई थिंक आज की डेट में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट में है। तो एक ही बात बोलूँगा, अगर आपको बाई करना है तो हमेशा शेयर को एक स्टेबल पोजीशन जब आएगा शेयर तभी बाई करना, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है मणप्पुरम फाइनेंस लिमिटेड के ऊपर। तो आज एक्चुअली ये जो न्यूज़ मैं आपको शेयर कर रहा हूँ इसका इंपैक्ट आज भी देखने को मिला और आई प्रिटी श्योर कि कल भी आपको देखने का पूरा पूरा चांस है, क्योंकि न्यूज़ बहुत अच्छा है और बहुत ही कोर न्यूज़ है। कोर न्यूज़ किस लिए बोल रहा हूँ, पहले आप देखिए न्यूज़, फिर आपको मालूम पड़ जाएगा। तो न्यूज़ कुछ ऐसा है, Kerala high court negates FIR against Manappuram finance C O V P, जो भी यहाँ पे इनका नाम है, इन मनी लॉन्ड्रिंग केस। तो आज से लगभग दो ढाई महीने पहले किया हुआ था, ईडी ने दोस्तों इसके ऊपर एफआईआर दर्ज किया था और जिस वजह से हमने देखा था उस टाइम पे शेयर में एकदम से क्रैश भी देखने को मिला और केरला हाई कोर्ट ने इस एफआईआर को दोस्तों नेगेट्स कर दिया, मतलब आप बोल सकते हैं एक टाइप का कैंसिल कर दिया। और जो सारी उनकी जो आ, बोल सकते हो संपत्ति था, ठीक है, जो भी सारी इनकी प्रॉपर्टी वगैरह यहाँ पे आ, मतलब उनके अंडर में ले लिया था कोर्ट के अंदर पे, तो उसको दोस्तों फिर से लौटा भी दिया। और जिस वजह से हमने देखा, क्योंकि देखिए कोई भी कंपनी की सीईओ हो गया, सीएफओ हो गया, एमडी हो गया, मैनेजिंग डायरेक्टर, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कंपनी के लिए, खासतौर से जो पुराने इंसान है या पुराने लोग हैं इस पद में काफ़ी सालों से है कंपनी, एकदम जब इनिशियल स्टेज में था, आज इतने बड़े कंपनी में बदल चुका है कंपनी। तो जिस वजह से देखिए इसके इम्पैक्ट आज भी हमें देखने को मिला, मार्केट इतना हाई वॉलेटाइल होने के बावजूद भी। और आई थिंक कि कल अगर मार्केट का सेंटीमेंट बुलिश रहा या तेज़ी रहा तो मणप्पुरम के शेयर में कल भी देखने का पूरा पूरा चांस है। अब बात यह कि क्या आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, तो आई थिंक कि देखिए शेयर लास्ट छः महीने पे काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया। बीच में तो हमने देखा था ये सौ रुपये का आसपास पहुंच गया था शेयर, एक सौ पाँच के आसपास। और एक साल की अगर हम बात करें तो लास्ट ईयर पे तो हमने देखा था शेयर ऑलमोस्ट 93 90 रुपीज़ में पहुंच गया था। बट एक मैं आपको नेगेटिव फैक्टर भी बताऊंगा इस टाइप की कंपनी, मतलब देखिए कंपनी का बिजनेस अगर आप ऑब्जर्व करोगे, गोल्ड लोन सेक्टर को कंपनी काम करता है, ठीक है, लोन प्रोवाइड करते हैं। तो इंटरनेशनल लेवल पे जो गोल्ड का प्राइस है ना, गोल्ड का प्राइस अक्सर फ्लक्चुएट करता रहता है, कभी ऊपर कभी नीचे, उसके साथ साथ आपको शेयर प्राइस भी बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगा। तो होपफुली आपको समझ आ गया कि क्यों शेयर देखिए लास्ट छः महीने पे इतना तेज़ी देखने को मिला, क्योंकि गोल्ड के प्राइस भी लगातार हमने देखा एलिवेट हुआ था, लगातार बढ़ता चला गया। ये दोस्तों हो गया दूसरे कंपनी जो कि कल आपके नज़र में होना चाहिए, अभी रडार में होना चाहिए। तीसरे इंपॉर्टेंट अपडेट है एक छोटे कंपनी जिसका नाम है श्री रेणुका शुगर लिमिटेड। तो आज से लगभग दो चार दिन पहले की अपडेट्स था कि श्री रेणुका शुगर ने एक छोटे से कंपनी को कुछ छोटा सा पार्ट एक्वायर किया और आज की डेट पे दोस्तों एकदम latest update, Shri Renuka Inc pact to acquire hundred percent stake. इसके अंदर दोस्तों हंड्रेड परसेंट मतलब टोटली कंपनी का जो भी स्टेक था उसको खरीद लिया। कंपनी का नाम है Anamika sugar mill for 235.5 crore rupees. तो एक बहुत अच्छी अपडेट है। ऑब्वियसली कंपनी की बिजनेस एक्सपैंड हो रहा है, मतलब बढ़ रहा है, ठीक है, व्यापार बढ़ रहा है। तो ऑब्वियसली जब व्यापार बढ़ता है तो जो कंपनी की शेयर है उसके अंदर भी इसका इंपैक्ट देखने को मिलता है। और सबसे खास बात क्या है मालूम है, ये सारे कंपनीज का जो आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ, ये सारे कंपनी का चल गया ना, आपको सालाना 50 से लेकर 80 परसेंट रिटर्न तो बहुत ही आराम से दे सकते हैं, क्योंकि ये सारी कंपनीज का ट्रैक रिकॉर्ड कुछ ऐसा ही है। अगर आप देखोगे श्री रेणुका शुगर का छः महीने पे देखिए चालीस परसेंट का रिटर्न दिया, पाँच साल की बात करें साढ़े तीन सौ परसेंट के ऊपर रिटर्न दिया। सेम चीज़ अगर आप देखोगे मणप्पुरम फाइनेंस देखिए लास्ट छः महीने की बात करें तेईस परसेंट का रिटर्न दिया, एक साल की बात करें छप्पन परसेंट का रिटर्न दे दिया। तो आप समझ सकते हो कि कितना शानदार कंपनी है। डिक्सन टेक्नोलॉजी तो हमने देख ही लिया कि लगभग लास्ट छः महीने पे ही करीब करीब अस्सी नब्बे परसेंट का रिटर्न दिया, ठीक है। तो ये सारी ऐसी कंपनी अगर चल गया तो ज़बरदस्त रिटर्न देगा। अब बात करेंगे दोस्तों लास्ट एंड आखिरी शेयर हमारी लिस्ट में शुरुआत करेंगे, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए, क्योंकि एकदम ही फ्री है। प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करके रख दीजिए। H L E Glascoat limited, तो इसके बारे में काफ़ी कमेंट आ रहा था कि सर इसके बारे में कुछ बताइए, शेयर में लगातार गिरावट, एक टाइम पे अच्छा रिटर्न देने वाला शेयर था। फाइनल दोस्तों एक अच्छा अपडेट आ चुका है कंपनी के ऊपर। तो देखिए small cap industrial stock H L E Glascoat zoom sixteen percent here is why. तो आज शुरू में हमने देखा था जब ओपन हुआ था सोलह परसेंट तक ऊपर पहुंच गया था, ठीक है। अब सोलह परसेंट इमेजिन कर सकते हो। तो उसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न है कि एक म्यूचुअल फंड है जिसका नाम है डीएसपी म्यूचुअल फंड ने इसके अंदर साढ़े तीन परसेंट का स्टेक दोस्तों पीक किया ओपन मार्केट के थ्रू, जिसका वैल्यूएशन रखा गया मतलब जो अप्रॉक्सीमेटली लगभग 121 करोड़। प्राइस भी दोस्तों मालूम पड़ गया, प्राइस है पाँच सौ पाँच रुपये के प्राइस में टोटल 24 लाख के ऊपर शेयर यहाँ पे खरीदा है। और जिस वजह से देखिए बड़े प्लेयर से मतलब म्यूचुअल फंड मतलब क्या डीआईएस, ठीक है, जो बड़े इन्वेस्टर्स यहाँ पे खरीदारी किया, जिस वजह से शेयर आज हमने देखा शुरुआत के समय पे ऑलमोस्ट पाँच सौ अस्सी इक्यासी तक पहुंच गया था। उसके बाद मार्केट भी थोड़ा बहुत हमें वॉलेटाइल देखने को मिला, जिस वजह से थोड़ा नीचे पहुंचा, बट अल्टीमेटली क्लोजिंग दिया ऑलमोस्ट साढ़े चार परसेंट ऊपर जाके। बट हाँ बीच में हमने देखा शेयर में काफ़ी गिरावट भी होता, मतलब एक टाइम पे हमने देखा था ये शेयर खास तौर से अगर हम बात करें 2019 के बाद से कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी से भी अगर कुछ हो सकता था मैं वही वर्ड यूज़ करता, बट फिलहाल के लिए अब देख सकते हो एक से डेढ़ साल के भीतर कोई शेयर अगर चार हज़ार तीन सौ उनतीस परसेंट का रिटर्न देता है तो आई थिंक इसको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी से भी कुछ ज़्यादा आप बोल सकते हो, ठीक है। शेयर पहुंच गया था लगभग डेढ़ हज़ार के करीब करीब, कहाँ से देखिए चौंतीस रुपये से डेढ़ हज़ार पे पहुंच गया था। बट हाँ छोटे कंपनी होने के कारण काफ़ी रिस्की शेयर भी है, तो इन्वेस्ट करने से पहले या कोई भी डिसीजन लेने से पहले खुद भी अच्छे से स्टडी करना, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट जरूर करना, बाकी कल इसके ऊपर नज़र जरूर रखना। फिलहाल दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।